Good morning dear friends. तो आज हम जा रहे हैं आज के 3 जुलाई के एडिटोरियल की तरफ। कल वैसे एडिटोरियल था नहीं, इसलिए हमने how to read the newspaper the Hindu इसकी, इसके बारे में बातें की हैं। आज हम देखने जा रहे हैं दिस एडिटोरियल। इसके पहले हमें देखना पड़ेगा some important words. I do call them the important words only. मैं उन्हें सिर्फ इंपॉर्टेंट वर्ड्स इसलिए कहता हूँ because they are not the difficult ones. Generally vocab is suppose to be a difficult one, no, लेकिन vocabulary कभी डिफिकल्ट नहीं होती है, बस अलग तरीके से, अ, यूज़ की जाती है। This, uh, usage of, uh, different words, the common words differently is called the journalistic register कहा जाता है इसको। मिस लिंग्विस्टिक में इसे जर्नलिस्टिक रजिस्टर के नाम से जाना जाता है। और आज हम देखेंगे some very, uh, few words are there in the today's editorial. Uh, those can be called the difficult one as such, the important one as such, as, uh, uh, we do not use them in our general talk, in general conversation as such. So the first word is churlish. So churlish को अलग तरीके से भी यूज किया जाता है। It is also an adjective, लेकिन यहाँ पर चर्लिश का मतलब होता है rude, no? Generally churlish people वो होते हैं जो, आ, किसी की बुराइयाँ करते हैं, नो? मीन्स ऐसा कहा जाता है they are the churlish ones. But यहाँ पर चर्लिश का मतलब होता है रूड, है ना, in a very negative manner as such. दूसरा वर्ड है, आ, minutiae. So minutiae is what very minute और इट इज कॉल्ड अ सटल। बहुत ही सटल, बहुत ही सूक्ष्म, बहुत ही सूक्ष्म तरीके से जिन बातों को देखा जाता है, जिनमें सटल्टी होती है, उसे माइन्यूटाई कहा जाता है। So there is erroneous supposition. Erroneous supposition is a word जो शुरू होता है एरर, एरर से, मीन्स एयर से शुरू होता है, और supposition is a belief, means जो गलत धारणा बना ली जाती है, गलत विश्वास मान लिया जाता है, गलत मान्यताएँ होती है, उसे, अ, इरेनियस सपोजिशन कहते हैं। So there is another word conspicuous. Conspicuous का मतलब होता है discernible. Discernible means very much noticeable, no? So whatever is very much noticeable, very easily noticeable is called erroneous as, uh, sorry, conspicuous as such. So जो बहुत ही जल्दी ध्यान में आ जाता है, बहुत ही जल्दी हम जिसे, आ, आ, देख पाते हैं, बहुत ही जल्दी जिसको नोटिस कर लिया जाएगा, such a word is called conspicuous. So there is prevalence. So it is from prevalent, ये प्रेवलेंट से आया है।
And then we go for prevalence means commonness, which is very common, common to one and all. Yield, yield का दो तरीके का मतलब होता है, लेकिन यहाँ पर प्रोड्यूस कुछ इस तरीके से लिया जाएगा, टू प्रोड्यूस। और यील्ड का दूसरा भी एक मतलब होता है जिसे कहा जाता है शरण चला जा, चले जाना। No means sometimes you surrender yourself, no, तो सरेंडर करने को भी यील्ड कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर प्रोड्यूस के तौर पर हमें इसके, इसका इस्तेमाल करना है। No, so see dear friends, and the last word then I will be talking on the importance of vocabulary as such, robust. So robust is what? Very strong, जो बहुत स्ट्रांग है इसको रोबस्ट कहा जाता है, जो बहुत ही बड़े पैमाने पर है इसे रोबस्ट कहा जाता है। Now the point is this that ये जो vocabulary है ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है when you read a newspaper or you go for some examinations, important examinations. इसलिए ये vocabulary important हो जाती है because we understand the meanings of the words in their context. उनके कॉन्टेक्स्ट में इन मीनिंग्स को समझना चाहिए, इनके कॉन्टेक्स्ट में ही इन मीनिंग्स को समझना पड़ता है। मीन्स कॉन्टेक्स्ट बदलते ही बहुत बार मीनिंग में भी बदलाव आ जाता है। सोनू मैंने जो कहा यील्ड का मतलब शरण जाना ऐसा भी होता है, सरेंडर कर देना ऐसा भी होता है, और इसी यील्ड को यहाँ पर हमने प्रोड्यूस के तौर पर इस्तेमाल किया है। So this is what the great importance of vocabulary, क्योंकि vocabulary एक ऐसी चीज़ है आपको लेकर जाती है आपके बेटर कॉम्प्रहेंशन की तरफ। No, so if you want to comprehend, आप किसी भी बात को not only while preparing for the examinations, no, लेकिन at the time of examination also, exams के दौरान भी आपकी comprehension is always at the height. अगर आप किसी बात को समझ ही नहीं पाए, उसको आकलन ही नहीं कर पाए, अगर किसी बात को, बात की समझ आपकी पूरी है नहीं, तो आप उसको ठीक तरीके से ना तो पढ़ पाएंगे ना एग्जामिनेशन में अंजाम दे पाएंगे। So my focus is always there on कि आपका vocabulary और इसी के ताल्लुक से आपका जो लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस है, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस आपका बहुत ही ज़्यादा सही रहना ज़रूरी है। तो अब इस पर बहुत ज़्यादा चर्चा ना करते हुए इसके grammar को हम देखने वाले हैं और vocabulary में particularly let me clear the very idea of vocabulary. Vocabulary में दूसरी एक बात और हम देखने जाएंगे, and that another thing is more important otherwise, that open class vocabulary हम देखेंगे एंड क्लोज क्लास vocabulary भी हम देखने जाएंगे। No, closed, there is open class vocabulary and closed class vocabulary. अभी हमने जो vocabulary देखी है ये ओपन क्लास vocabulary है। वो ओपन क्लास vocabulary क्या होता है, क्लोज क्लास vocabulary क्या होता है, इसको मैं आपको विद इन अ डे और twos I will be explaining the same. आज हम इस बात का जिक्र नहीं करेंगे because we are in some other mood to analyze the editorial as such, and this editorial runs make it a count, you know, make it count including. So this make it count means चलो गिनते हैं भाई, या इनकी गणना करते हैं। जैसे कल के how to read the newspaper में भी सेंसस की बात हो रही थी, no, so there was the talk on census. Census, how census is very important and how many, uh, activists, how many, uh, organizations are demanding for this census. तो इसी तरीके से जब हम इसको देख रहे हैं making it count, what to count, and simple word is that disability is to be counted. इस डिसेबिलिटी को काउंट करना है और डिसेबिलिटी को काउंट करने के लिए शुरू हुआ था, uh, long back by N F H S, National Family Health Survey. National Family Health Survey जो है six, you know, it is six. The National Family Health Survey that began in 1992, 92 में इसकी शुरुआत हो गई थी। अब ये सर्वे क्यों, अ, अ, किया जा रहा था, इसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। So there are so many things to be known to the government in order to form the policies. Policies को बनाने के लिए गवर्नमेंट के पास अच्छा एक फैमिली डेटा होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ थी। इसके चलते इन्होंने एन एफ एच एस को, अ, फॉर्म किया and then this is the sixth term of this N F S H after 1992. 1992 के बाद ये इसका सिक्स्थ राउंड है। एन एफ एस एस 5 में इन्होंने डिसेबिलिटी काउंट को, काउंट के क्वेश्चन को रखा था। So the activist, those who are working for the welfare of all the deprived class, जितने भी डिप्राइव्ड क्लास है, वंचित घटक हैं, जो, अ, मुख्य धारा से बाहर हैं, जिन्हें, अ, ज़रूरत है, जिन्हें खुद अपनी कोई समझ नहीं है, जिनको मुख्य धारा से दूर रखा जाता है, ऐसे लोगों के लिए काम करने का काम कुछ एक्टिविस्ट ग्रुप करते हैं, अच्छे वाले एक्टिविस्ट ग्रुप करते हैं, सरकार पर दबाव बनाते हैं, कुछ आंदोलन किए जाते हैं, सरकार को, आ, सुझाव दिए जाते हैं। ऐसे एक्टिविस्ट ग्रुप बहुत खुश थे एन एफ एच एस 5 में, क्योंकि एन एफ एच एस 5 में डिसेबिलिटी के क्वेश्चन को, आ, जगह मिली थी और इस डिसेबिलिटी क्वेश्चन को जगह मिलने की वजह से they were very happy, but now they are very much worried. वो बहुत ज़्यादा वरीड इसलिए है क्योंकि एन एफ एच एस 6 में डिसेबिलिटी के क्वेश्चन को बहुत ही रूड तरीके से, चर्लिश जो भी हमने देखा, बहुत ही रूड तरीके से इसको बाहर कर दिया है।
और इसने दे दिया है हमें एक wrong signal for the disables. Disables के लिए एक बहुत ही रॉन्ग सिग्नल दिया गया है because of this churlish decision, rude decision. उन्होंने रूड डिसीजन लिया है कि इस सवाल को बाहर निकाल दिया है और इसके बहुत सारे जस्टिफिकेशंस गवर्नमेंट दे रही है कि क्यों इस सवाल को बाहर निकाल दिया है। इन जस्टिफिकेशंस को जब हम देखते हैं तो we find that after years of campaigning for the same, activist rejoiced when the government added one question on disability in NFHS 5, जो अभी अभी मैंने जिक्र किया कि NFHS 5 में जब इस बात को रखा गया था, इस सवाल को जगह मिली थी, so the activist group were very much happy with the same and were hopeful that this would be built upon in subsequent versions of the nationwide survey. और they were quite hopeful also, कि वो होपफुल थे कि जब नेशन वाइड सर्वे होगा तो फिर इस बात को आगे इसी तरीके से लेकर जाएंगे। लेकिन the deletion and reluctance to map the minutiae that will help understand their lives and needs better leaves the question, is the government serious about its commitment to the disabled in the country, who number as per 2011 census about 2.68 crore. और ये जो डिलीशन किया गया है, डिसेबल के क्वेश्चन को निकाल दिया गया है, इससे एक सवाल बनता है कि 2011 के सेंसस के तहत 2011 का जो सेंसस हुआ था लास्ट टाइम, तो सेंसस के तहत 2.68 करोड़ जो डिसेबल पाए गए, तो इन two thousand, two point sixty eight crore disables के लिए उनके प्रति क्या गवर्नमेंट संवेदनशील है, सीरियस है, सिंसियर है या नहीं, ये सवाल यहाँ पर पैदा हो रहा है। The Ministry of Health and Family responded that questions about disability were already asked. वो इस तरीके से इसको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं कि the questions on disability were already asked in the sample registration survey. Sample registration survey में इस क्वेश्चन को ऑलरेडी लिया गया है, that is called SRS in the 76th round में इसको लिया गया है। तो इसी बात को फिर से लेने की जरूरत इसलिए गवर्नमेंट नहीं समझती है, वो ऐसा कह रहे हैं because it was done in December 2018 and ये इतनी जल्दी नहीं बदलता है। The very number of the disables that has already been taken in the sample registration survey, ये इतनी जल्दी नहीं बदलता है। That does not change fast, ऐसा गवर्नमेंट का मानना है, ऐसी गवर्नमेंट की मान्यता है और ऐसी गवर्नमेंट की मान्यता को हम बोल सकते हैं that is an erroneous supposition. ये उनकी गलत धारणा है। This is a wrong supposition, this is a wrong belief of the government. Government तो क्या, generally governments what do they do you know, generally governments अपनी जिम्मेदारियों को, अ, शग ऑफ करने में इंटरेस्टेड होती हैं। जितना ज़्यादा गवर्नमेंट, अ, श-, अ, अपनी जिम्मेदारियों से दूर रहेगी उतना कॉस्ट कटिंग होगी। No, so government is generally the matter of, uh, establishing the welfare state. Government welfare state को एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, welfare of one and all, जिसे अंत्योदय कहा जाता है। मीन्स जो आखिरी का भी बचा हुआ जो कोई है उसको तक राइज करना है, उसको तक, अ, उभारना है, उसके लिए काम करना है। So that is the concept greatly infused in our Indian constitution, that is called to establish the welfare state. लेकिन जब, अ, आफ्टर 1991 हम देख रहे हैं कि हम खुद को ग्लोबल मान रहे हैं, गवर्नमेंट भी खुद को ग्लोबली सोचने लग गई है, and governments have become very, uh, much like the companies. No, they think in terms of company, जो कि गलत है। Government is not a company, government is a responsible body, government is a parent body, we can call government as a mother. लेकिन इस बात को जब भुला दिया जाता है तो कुछ ऐसे डिसीजंस, अ, ले लिए जाते हैं। अ, that is a erroneous supposition हम जिसे कह सकते हैं। आगे बढ़ते हुए we shall go for while gross data on disability will change marginally but still be substantial given the number. Substantial, uh, the count of 6.1 lakh sample household that the NFSS जो है relies on will make the data set truly representative. The elaborate question asked by NFHS will provide valuable specific, uh, specifics on the lives of the disabled, something on that scale hitherto conspicuous by its absence. कि जो, अ, सर्वे हुआ है, इस सर्वे में बहुत सारे 6.1 लाख हाउस होल्ड से सर्वे लिया गया है, that is quite representative. लेकिन इसको एब्सेंट में लाना इज क्वाइट कंस्पिक्यूअस, नो। अगर इस नंबर सिक्स एनएफएचएस सिक्स में अगर ये बात को एब्सेंट रखा जाता है, डिसेबल के क्वेश्चन को दूर रखा जाता है, तो this will become a very conspicuous, वो दिख जाएगा, no, that will be very noticeable because the number of disables will be, uh, deprived of certain facilities, some of their rights and much more, you know. Uh, while the SRS does a good job with marking the prevalence and incidence of disability, education level, living arrangements, caregivers, certificates of disability, accessibility and unemployment rate among others, the NFHS asks more comprehensive, comprehensive question. It seeks answer on health and nutrition status, access to health schemes, insurance, sexual behavior, availability of family planning, use of, uh, contraceptions, domestic violence, household amenities and possessions, lifestyle indicators and access to drinking water and toilets. ये बहुत ही, uh, मीन्स पूरी तरीके से एक अच्छा वाला डेटा हम जिसे मान सकते हैं कि, uh, नेशनल, uh, फैमिली हेल्थ, uh, के ज़रिए जो भी सर्वे किया जा रहा है उसमें ये सारी बातें पूछी जाती है। Why it is so important, no, health and nutrition के ऊपर है, उसका क्या स्टेटस है, access to health schemes, health की जो डिफरेंट स्कीम्स है जैसे जीवनदायी योजना है, राजीव गांधी योजना है और बहुत सारी पंतप्रधान बीमा योजना है, ऐसी बहुत सारी योजनाओं का क्या स्टेटस है। इंश्योरेंस को लेकर how much people are aware of, कितने लोग अवेयर हैं, उनका सेक्सुअल बिहेवियर क्या है, you know, then availability of family planning, family planning के ऊपर, अ, एक अच्छे से जो जोर दिया जाता है, यूज ऑफ कॉन्ट्रासेप्शंस की क्या हालत है, डोमेस्टिक वायलेंस को लेकर क्या चीज़ बनी है। So very very important issues are being talked when this surveys come out. Household amenities and possessions, lifestyle indicators and drinking of uh, access of drinking water and, uh, toilets. There is no doubt that the latter will yield better, more robust. और इसीलिए माना जाता है कि जो दूसरी वाली बात है, लेटर मीन्स, uh, NFHS वाली जो बात है वो ज़्यादा बहुत स्ट्रॉन्ग डेटा दे सकती है। While Health Ministry officials claim that the sole NFHS question on disability too resulted in underreporting that might actually be a function of training for field staff who asked the question, the state The state must be of a function training for field staff who asked the question. The state must employ those efforts adding questions on disabilities training field staff because nothing really justifies any attempt to keep a significant section out of a massive uh, scale count of Indian population. अब ये बात ज़रूरी क्यों है, हम इस पर आज चर्चा क्यों कर रहे हैं, you know, इस एडिटोरियल पर चर्चा करने की क्या वजह है? तो इसकी सबसे इंपॉर्टेंट वजह यह है that we can have the justification that we cannot keep the significant section, you know, disable का सिग्निफिकेंट सेक्शन है out of massive scale count of Indian population. Indian population का एक मैसिव स्केल काउंट बना है और इस massive scale count of population में हम ये जो सिग्निफिकेंट सेक्शन है डिसेबल्स का, इनको बाहर नहीं रख सकते हैं, इनको नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। इनको नज़रअंदाज करना एक गलत धारणा हो जाएगी, गलत मान्यता हो जाएगी, ये एक तरह का अन्याय हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करते, इसलिए many activist are working on the same. So this is what all about this N F H S six, जिसमें डिसेबल्स को काउंट नहीं किया गया है, उनको काउंट करना बहुत ही ज़रूरी चीज़ हम मान सकते हैं। So this is what all about making it count. So thank you very much, keep studying.